के बारे में तो 50,550 से 50,400 का जो लेवल है दोस्तो वो कापी important support जो आने अगर हम ये लेवल को काटते है तो फिर नीचे में हमें 50,150 का लेवल देखने को मिल सकता है उसके नीचे हमें final support जो है वो ध्यान में लेना चाहिए 49,850 का लेवल अगर ये लेवल काटता है दोस्तो त हमें 70 को जाना चाहिए हमारी long position से क्योंकि ये लेवल के नीचे खोड़ी से बड़ी गिरावट हो सकती है और थोड़ा से trend भी negative जा सकता है तो वो लेवल के नीचे जो है वो 49,550 से लेके 49,250 का जो लेवल है वो देखने को मिल सकता है वो भी अगर काट देता है तो फिर 48,800, 48,300 का लेवल भी आ सकता है अगे आने वाले समय केंदर तो हमें जो ये वो थोड़ा सा 70 क्रेयना है 50,000 का लेवल जो ये वो फुटने देंगे बाट तो दोस्तो आपने ये चोटा सा वीडियो क्लीप सुना वो हमारे last week के weekly update का था पूरा वीडियो का link ने जे description के अंदर दिया गया है वो लिंक उपन करके आप पूरा वीडियो देख सकते हो आपको दोस्तों अगर मेरा ट्रेडिंग सेटप देखना हो मेरा ट्रेडिंग सेटप कैसा होता है तो उसका भी लिंक ने ज़र डिस्क्रिप्शन के अंदर दिया गया है वो लिंक ओपन करके आपको Google Play Store से हमारी अप्लिकेशन जो वो डाउन्डोड करनी है हमारी अप्लिकेशन के उपर आपको जो वो स्टोर का ओप्शन दिखाएगा वहाँ पर पूरा मेरा ट्रेडिंग सेटप का जो कोड से वो रखा गया है जोस्तों आप चाहो तो वहाँ पर लिंक ओपन करके पूरा ट्रेडिंग सेटप देख सकते हो